आज हम जानेंगे STC 750 सनी का लोड़ चार्ट के बारे में आए जानते हैं लोड़ चार्ट कैसे देखा जाता है STC 750 का जैसे हम लोग देख रहे हैं यहां बूग पड़ा हुआ है तो सबसे पहले देखिंग रेडियेस एरेंज अपना बेसिक बूग लेंद 11.8 है और बूग लेंद जितना टेलेस को बाहर करेंगे 15.95 मिटर, 20.1 मिटर, 18.4 मिटर, 36.7 मिटर, 45 मिटर इसका फूम बूग लेंद है 45 मिटर जैसे हमारा डेडियेस से 3 मिटर, यहां 3 मिटर में हमारा बेसिक बूम पे लोड है लोड मतलब देख सकते हमारा कैपसिटी बनता है 55 टर्ड उसके बाद टेलेस को बाहर करने से मतलब 16 मिटर के असपास 15 टर्ड के असपास यहां कैपसिटी बन रहा है इतना 20 मिटर निकालने के बाद में 43 टर्ड के आसपास हमारा कैपसिटी बन रहा है जया 28 मिटर यह 36 मिटर यह 45 मिटर जैसे जैसे हम आगे बने के हमारा लुड ड ल और उष्क पर लोड Zap 5 ए A मीटर रेडियस में इतना बन रहा है और चार मीटर में 62 टन सारे चार पे 56 टन पांच मीटर में 51 टन सारे पांच में 47 टन 6 मीटर में 43 टन सारे चार में 49 टन साथ मीटर में 35 टन सारे साथ मीटर में 36 टन 9 में 20 टन उसके बाद जैसे जैसे हमारा भूम लेंध बड़ा होगा जैसे 20 में हमागए 20 में हमारा केपसीटी होगा तीन मीटर रेडियस में त्रियालिस टन जैसे जैसे हमारा रेडियस बढ़ते चला जाएगा हमारा कैपसिटी कम होते चला जाएगा जैसे त्रियालिस टन हो गया सारे चार मीटर में जैसे आ गया हम लोग फिर पाँच मीटर में पांच मीटर में जैसे बढ़ेंगे तो हम लोग का कैपसिटी एक आवान टन हो गया बैसिक गूम पे और बीश मीटर में लंप सम हो गया एक तालीस तन उसके बाद कम होते चला जाएगा जैसे जैसे नीचे बढ़ेंगे जैसे हमारा रेडियस बढ़ेगा वैसे कम होते चला जाएगा उसके बाद सबसे नीचे आ जाएए 366 टन 300 किजी हमारा यहाँ बनेगा 16 मीटर डिडियस में और यह 20 मीटर बूम निकले बूम लेंध पर हमारा सबसे लास्ट बनेगा 6 टन के असपा स्केपसिटी ठीक है उसके बाद 28 मीटर में आ जाएंगे यहां 28 मीटर बूम निकला होगा तो लास्ट बनेगा कितना डिग्री पर कितना रेडियस ममलों काम कर सकते हैं 28 मीटर बूम निकालके 24 मीटर 24 मीटर एंगल पर 24 24 मीटर रेडियस में हम लोग काम कर सकते हैं मतलब 2 टन केपसिटी बनेगा यहां 28 मीटर बूम निकालके उसके बाद 36 मीटर हम लोग बूम निकालेंगे तो हम लोग काम कर सकते हैं 30 मीटर रेडियस में यहां पर 1 टन 500 केजी 45 मीटर में हम लोग काम कर सकते हैं मतलब 1 टन 400 केजी पूरफूर बूम निकालने के बाद में 32 मीटर डेडियस में ऑज यह उसके बाद का मतलने। लर्य जीप अलग से अब एक्सेड्र कर सकते हैं जिसे को लगाना है तो हम लोग फ्लाइजीप लगा के अपना इसका फ्लाइजीप दिया हुआ है सोलो मिटर का ठीक है तो इसका एक्सटेंशन कर सकते हैं तो उसका भी कंडिशन करने से पहले जैसे हूंक रोब वन फॉल करना पड़ेगा इसका रेडियस एंगल दिया हुआ है कि हम फ्लाइजीप पर कैसे काम कर सकते हैं आईए हम दिखाते हैं आपको फ्लाइजीप पर कितने एंगल में काम कर सकते हैं यह फ्लाइजीप का हो गया अपना फ्लाइजीप ज प्लस नाइन सेकेंड फ्लाइजीप है जो 45 नौ मिटर का है यसे 45 से 9 मिटर फिर वहां पे 16 मिटर पतल दोनों फ्लाइजीप लगने के बाद में 16 मिटर प्लस हो जाएगा 45 प्लस 16 ठीक यहां पर अपना एंगल है जैसे 30 दिग्री 15 डिग्री-जीरो डिग्री से स्टार्ट करेंगे जैसे आपको काम करना है उसी साफ से एंगल यहां कर सकते हैं लाईजीप लगाने के बाद में अपना यहां पुडा रेंज मिटर दिखा अगने के बाद में 60 मिटर, 55 मिटर, 50 मिटर, 45 मिटर, 40 मिटर, 35 मिटर, 30 मिटर, 25 ऐसे पूरा ये अपना एक स्रेडूल हो गया इसका होस्टिंग हाइट को कर्व ये मतलब पेज हो गया ये होस्टिंग हाइट मिटर बत्त होस्टिंग हो